बागेश्वर धाम की जय, सन्यासी बाबा की जय। बागेश्वर धाम के भक्तों, कर लो तुम भव्य तैयारी, आ रहे हैं मुगदरधारी। हाँ दोस्तों, 10 जुलाई 2023 से 16 जुलाई 2023 तक के लिए बागेश्वर धाम गुरुजी दरबार लगाने वाले हैं। दोस्तों, हम आगे इस वीडियो में बताएंगे कि दरबार कहाँ लगेगा, ग्रेटर नोएडा में लगेगा
या न्यू दिल्ली एनसीआर में लगेगा।
कौन सी जगह लगेगा। और दोस्तों, जो महिलाएं कलश यात्रा में शामिल होना चाहती हैं उनके लिए भी हम आगे इस वीडियो में बताएंगी कि वे कलश यात्रा में कैसे शामिल हो सकती हैं। और दोस्तों, रुकने की क्या व्यवस्था है। और दोस्तों, आपको ये भी बताएंगे कि न्यू दिल्ली से इस स्थान की दूरी कितनी है जहां पर दरबार लगने वाला है। और दोस्तों, साथ में हम ये भी बताएंगे कि गुरुजी बागेश्वर धाम कब पहुंचेंगे और आप बागेश्वर धाम जाने के बाद उनसे वहां पर कब मिल सकते हो। तो दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। आइए दोस्तों, अब वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि आप कैसे धाम पर पहुंच सकते हैं जहां गुरुजी का दरबार लगने वाला है। दोस्तों, सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि यह छः दिन का दिव्य दरबार और कथा होगी। दोस्तों, जो महिलाएं इस कलश यात्रा में शामिल होना चाहती हैं उन महिलाओं से मेरा अनुरोध है कि वे आज ही जाकर अपना रजिस्ट्रेशन करा लें। और दोस्तों, ये महिलाएं 10 जुलाई का रजिस्ट्रेशन कराएं, क्योंकि दोस्तों हर एक दिव्य दरबार और कथा से पहले बागेश्वर धाम गुरुजी की कलश यात्रा निकाली जाती है। दोस्तों, बागेश्वर धाम गुरुजी 10 जुलाई को ग्रेटर नोएडा पहुंच जाएंगे। लेकिन दोस्तों, हम आगे आपको ये भी बताने वाले हैं कि ये ग्रेटर नोएडा में कौन सी जगह लगेगा, क्योंकि दोस्तों ग्रेटर नोएडा काफ़ी बड़ा है। और दोस्तों, आपको ये जानना ज़रूरी है कि यह स्थान कौन सा है जहां दिव्य दरबार लग रहा है। दोस्तों, सबसे पहले ये जान लेते हैं कि ग्रेटर नोएडा कहां पर है। दोस्तों, ग्रेटर नोएडा दिल्ली के जस्ट बराबर में है। और दोस्तों, ग्रेटर नोएडा का स्टेट उत्तर प्रदेश है। और दोस्तों, जहां पर बागेश्वर धाम गुरुजी का दरबार लगने वाला है, दोस्तों ग्रेटर नोएडा में एक स्थान पड़ता है जैतपुर। दोस्तों, न्यू दिल्ली से इसकी दूरी की बात करें तो ये करीब 47 किलोमीटर के आसपास में है, क्योंकि दोस्तों दिल्ली एनसीआर में इतना स्पेस नहीं है कि बागेश्वर धाम गुरुजी का दरबार लग सके, क्योंकि दोस्तों दरबार लगने के लिए काफ़ी स्पेस चाहिए। क्योंकि दोस्तों बताया जा रहा है कि इस कथा में 10 लाख लोगों की आने की व्यवस्था की गई है। और दोस्तों, यदि आप बागेश्वर धाम गुरुजी के दरबार में जाना चाहते हैं तो आप आनंद विहार या न्यू दिल्ली के लिए अपना टिकट बुक कर लें। और दोस्तों, यदि आप दिव्य दरबार के लिए ही जाना चाहते हैं तो आप 14 जुलाई को ही जाएं,
क्योंकि दोस्तों 11, 12, 13 तारीख को कथा होगी।
तो आइए अब जान लेते हैं कि बागेश्वर धाम गुरुजी धाम पर कब से कब तक रहेंगे। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि गुरुजी का दरबार 16 तारीख को समाप्त हो रहा है और दोस्तों 17 जुलाई को बागेश्वर धाम गुरुजी बागेश्वर धाम पहुंच जाएंगे और ये 20 जुलाई तक बागेश्वर धाम में ही रहेंगे। दोस्तों, यदि आप जाना चाहते हैं तो आप इन दिनों के बीच चले जाएं, क्योंकि दोस्तों 20 जुलाई के बाद बागेश्वर धाम गुरुजी 23 जुलाई तक बागेश्वर धाम में नहीं रहेंगे। दोस्तों, इसके पीछे का कारण क्या है हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। दोस्तों, वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इस चैनल को एक सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए बहुत मेहनत करके वीडियो बनाते हैं और आप लाइक नहीं करते हो। दोस्तों, आपके एक लाइक से हमें सपोर्ट मिलता है।
तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दरबार में सभी पहुंच सकें।
Thank for watching. मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय बागेश्वर धाम, जय सन्यासी बाबा।